आँखों में अरमान लिया, मंजिल को अपना मान लिया, मुश्किल क्या आसान किया जब ठान लिया तो ठान लिया। तो चलिए दोस्तों, आज हम शुरुआत करते हैं आप सभी का। देखिए, वन रक्षक भर्ती परीक्षा 2022 के लिए फिर से हो जाइए तैयार, आ चुके हैं हम। ठीक, जो जो बच्चे सीरियस होंगे केवल वही तैयार होइए ताकि इस बार सिलेक्शन लेकर जाइए। देखिए, संख्या श्रेणी रीजनिंग का जो है आपका टॉपिक, इसका Part 1 आज फिर से मैं चालू कर दिया हूँ आपका। बहुत दिनों से इसका वीडियो बंद हो चुका था, ठीक ना। रीजनिंग व मैथ दोनों का वीडियो मैंने बनाया हुआ था, लगभग 10 से 12 वीडियो बने हुए थे आपके। उन सभी वीडियो के प्लेलिस्ट का लिंक प्लेलिस्ट बना हुआ है रीजनिंग वन रक्षक भर्ती परीक्षा के नाम से व गणित वन रक्षक भर्ती परीक्षा के नाम से। तो उन सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ जाकर आप देख सकते हैं, सारे वीडियो आराम से देख सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप इस वीडियो को अच्छे से देख लीजिए शुरू से। यहाँ देखिए, हो जाओ तैयार यहाँ फिर से अपनी दिमाग की चाबी को खोलने के लिए, क्योंकि आज ऐसे प्रश्नों का अध्ययन करेंगे हम Number Series में, जो आपके दिमाग में जो भी जंग लगा होगा वो आसानी से खोल देगा। ठीक, उसको एक बार देख लो, यदि आनंद नहीं आएगा तो वीडियो दोबारा कभी मत देखना, ठीक ना। मेरा वीडियो चैनल को डिसलाइक भी कर देना, सब्सक्राइब किए होगे तो अनसब्सक्राइब कर देना, डिसलाइक कर देना, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा और शेयर जरूर कीजिएगा इसको, ताकि जितने भाई लोग तैयारी कर रहे हैं आपके फॉरेस्ट गार्ड भर्ती परीक्षा की, सभी तक यह वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए वीडियो यहीं से शुरू करते हैं। प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, सारे वीडियो आप जाकर वहां से देख सकते हैं। देखिए, Number Series से आपके 2 से 3 प्रश्न आपको जरूर रीजनिंग में देखने को मिलेंगे। जैसे कि आप सभी को पता होगा, अभी जो पटवारी परीक्षा आपका हुआ था उसमें भी आपके जो है Number Series के 2 से 3 प्रश्न देखने को मिला था, ठीक ना। तो इस प्रकार से आपके 2 से 3 प्रश्न इसके देखने को मिलेंगे। तो हम Number Series सीरीज से संबंधित 2 से 3 वीडियो मैं आपको बनाऊंगा, ठीक। आप लोग का सपोर्ट रहा तो आगे लगातार कंटिन्यू चलेगा। किसी कारणवश किसी दिन, दिन छूट जाता है वीडियो बनना, ठीक ना, आपके पास पहुंचना, तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा कि इस कारण से आप छूट गया, ठीक, या इतने दिनों से बंद रहेगी। अब देखिए, आप सभी को पता होगा वन विभाग आपका जो है जग चुका है, क्योंकि पात्र और अपात्र सूची बहुत दिनों बाद जारी कर चुका है। तो अब आपका फिजिकल भी होगा एक आध महीना में, मई के लास्ट या जून में आपका फिजिकल चालू हो जाएगा। ये आप ध्यान रखिएगा, फिजिकल की कंटिन्यू तैयारी कीजिए। तैयारी करने के साथ साथ आपको भर्ती परीक्षा की भी जो एग्जाम होगा आपका, उस एग्जाम की तैयारी करना आपको बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि एग्जाम की तैयारी बहुत ही कम लोग करते हैं, ठीक। फिजिकल निकाल लोगे लेकिन एग्जाम नहीं निकालोगे, कोई मतलब नहीं होगा। अब यहाँ देखिए निर्देश, हम इस श्रेणी में क्या ज्ञात करेंगे। प्रत्येक प्रश्न में एक श्रेणी दी हुई है जिसमें एक पद लुप्त है, उस पद को ज्ञात करना है, ठीक। ऐसे हमारे पास प्रश्न है। जैसे यहाँ देखिए, मैं आपको बता देता हूँ, टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक ना। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक, उसी लिंक में आपको इन सभी का पीडीएफ मिल जाएगा। जो भी वीडियो मैं यहाँ आपको दूंगा, दिखाऊंगा, सभी का पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा। वहाँ जाकर आप ज्वाइन हो सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स के लिंक से। वहाँ से जब चाहे तब आप उस क्वेश्चन को उठाकर हल कर सकते हैं, ना समझ आए वीडियो देख सकते हैं। अभी आप एक बार देख लीजिए अच्छे से कंटिन्यू, ताकि समझ लीजिए। अब देखिए, पहला प्रश्न हमारे पास क्या है, यहाँ एक श्रेणी दी हुई है, ठीक ना, सही में कोमा दिया हुआ है, ध्यान से समझिए, पाँच दिया हुआ है, नौ, फिर सत्रह, फिर उनतीस, फिर पैंतालीस। अब आगे यहाँ क्या आएगा, इसी लुप्त संख्या को आपको ज्ञात करना है। यहाँ चार ऑप्शन अपने पास दे दिए गए हैं। इसी प्रकार से ही आपका संख्या श्रेणी कहलाता है, मतलब Number Series कहलाता है। इसमें अलग अलग टाइप का कॉम्बिनेशन रहता है, उसको आपको खुद से समझना है, इसका कोई ट्रिक नहीं होता। मैं डायरेक्ट आपको बताऊं, ट्रिक इसका नहीं होता। आप जितना ज़्यादा क्वेश्चन को हल करोगे उतने टाइप से आप समझ जाओगे, ठीक, आपका देखते ही दिमाग लग जाएगा। हाँ, कुछ कुछ जानकारियाँ होती है जो आपको देखने से पता चल जाती है कि इस प्रकार से क्वेश्चन हल होते हैं। उन्हीं सबको इस वीडियो के माध्यम से आपको बताया जाता है, उन्हीं सब के लिए आपको पढ़ाया जाता है, ठीक। तो यहाँ समझिए, देखिए पाँच हुआ, फिर नौ हो गया, फिर सत्रह हुआ, फिर उनतीस, फिर पैंतालीस। मतलब क्या है, साफ साफ हमारे पास दिख रहा है कि संख्या का क्रम जो है लगातार बढ़ रहा है। क्या हो रहा है, संख्या का क्रम लगातार आपके पास बढ़ रहा है, मतलब इंक्रीज हो रहा है, ठीक। तो अब हम कैसे करेंगे इसको ध्यान से समझिए। जब भी देखिए कि संख्या का क्रम बढ़ रहा है तो या तो आपको गुणा करना पड़ेगा या फिर प्लस करना पड़ेगा, दो ही चीज़ होगा, या तो गुणा होगा, गुणा दो का नहीं यहाँ, ठीक ना, गुणा होगा या तो प्लस होगा, इन्हीं दो चीज़ों में आपकी संख्याओं का क्रम केवल बढ़ेगा। बाकी भाग रहेगा तो आपका संख्या का क्रम घटेगा, माइनस रहेगा फिर भी घटेगा। तब आप ध्यान से समझिए, यदि हम शुरू में ही देखें तो यहाँ पाँच से नौ हो रहा है, कुछ गुणा अपने को नहीं लग रहा है, गुणा मतलब डायरेक्ट रूप से देखें तो जोड़ना आपके पास ज़्यादा सरल पड़ता है, तो पहले आप जोड़ के ट्राई कीजिए, यदि प्लस आपका नहीं अच्छे से बैठ रहा है तो आप गुणा कीजिए, ठीक। तो इस प्रकार से आप आसानी से कर सकते हैं। अब देखिए हम प्रश्न देखते हैं कि क्या बोल रहा है, पाँच से नौ हो रहा है, पाँच से नौ कब होगा, जब प्लस फोर की वृद्धि होगी, ठीक ना। पाँच में चार जोड़ देंगे तो आपका नौ होगा, तो पाँच से नौ चार की वृद्धि। उसके बाद नौ से सत्रह हुआ, ठीक ना, नौ से सत्रह कब होगा, नौ से सत्रह होगा जब प्लस आठ की वृद्धि होगी, मतलब प्लस आठ जब जोड़ेंगे नौ में तो नौ से सत्रह हो जाएगा, ठीक, ध्यान से समझिए। अब यहाँ सत्रह से उनतीस कब होगा, सत्रह से उनतीस होगा आपका जब प्लस बारह जोड़ेंगे। क्या, जब सत्रह में बारह जोड़ देंगे तो आपका उनतीस हो जाएगा, सत्रह प्लस बारह उनतीस, ठीक ना। अब उनतीस से पैंतालीस हुआ, इसको क्या जोड़ेंगे तो होगा, जोड़ेंगे क्या नहीं जानते हैं तो आप यहाँ घटा दीजिए, जैसे पैंतालीस माइनस उनतीस कर दीजिए तो आपको पता चल जाएगा कि क्या जोड़ेंगे। तो नौ में पाँच गया आपके पास, पाँच में नौ नहीं जाएगा, पंद्रह में नौ गया छः हो जाएगा, तीन में दो गया आपका एक हो जाएगा, मतलब क्या हो जाएगा प्लस सोलह, मतलब प्लस चार प्लस आठ प्लस बारह प्लस सोलह। इस प्रकार से देखिए क्या बढ़ रहा है यहाँ, यहाँ प्लस चार की वृद्धि हो रही है, फिर प्लस आठ की वृद्धि हो रही है। मैं यहाँ कलर चेंज कर देखिए, पहले प्लस चार की वृद्धि, फिर प्लस आठ की वृद्धि, फिर प्लस बारह की वृद्धि, फिर प्लस सोलह की वृद्धि। अब आगे क्या होगी, चार चार की वृद्धि होते जा रही है, चार दूना आठ, चार तिया बारह, चार चौक सोलह। आगे क्या होगी, प्लस बीस की वृद्धि होगी, ठीक ना, प्लस बीस की वृद्धि किसमें, प्लस बीस की वृद्धि पैंतालीस में, मतलब यहाँ क्या हो जाएगा पैंतालीस प्लस बीस आपका, पैंतालीस बस प्लस बीस कितना हो जाएगा, पैंतालीस दस पचपन, पचपन दस पैंसठ आपका हो जाएगा, ठीक, पैंसठ हो जाएगा। पैंसठ किसमें दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है, ध्यान से देखिए ऑप्शन नंबर बी आपका सही और करेक्ट आंसर हो जाएगा।
सही में इस प्रकार से देखिए आप आसानी से गुणा व प्लस की वृद्धि को देखते जाइए, या तो गुणा में होगा या तो प्लस में होगा। जब संख्या बढ़ रहा है तो दो ही कॉम्बिनेशन हो सकते हैं, या फिर जब बहुत ज़्यादा ज़्यादा बढ़ेगा उसका भी मैं आपको बताऊंगा, हर कॉम्बिनेशन बताऊंगा कैसे बनता है, ठीक। तो यहाँ देखिए इस प्रकार से आपका पैंसठ सही आंसर हो जाएगा। आशा करता हूँ ये आपको समझ में आया होगा। समझ में आया होगा तो ठीक, नहीं आया होगा फिर से थोड़ा सा बैक करके देख लीजिए। यदि आप वीक होंगे, एकदम नए नए होंगे तो आपको थोड़ा सा डाउट जा सकता है, फिर से बैक करके देखिए आपको समझ में जरूर आ जाएगा वो, ठीक, क्योंकि एकदम सरल तरीके से आपको बताया जा रहा है। तो जब ठान लिया है तो ठान लीजिए, ठीक, और फालतू सोचने से कुछ नहीं होगा कि मैं ये कर लूँगा वो कर लूँगा। जब तक मेहनत नहीं करोगे, जब तक अपना पसीना नहीं बहाओगे, तब तक कुछ भी मिलने वाला नहीं है, ये आप हमेशा याद रखिएगा। अब देखिए, अब हम अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ ये देखिए संख्या श्रेणी का अपना दूसरा प्रश्न है, ये बोल रहा है, ठीक, पहले आपका यहाँ दशमलव में है, ध्यान से देखिए सभी क्या है दशमलव में है। एक बात आप गौर कीजिएगा, ये दशमलव में है, ठीक, इसको आप अच्छे से गौर कीजिए। अब सबसे पहले है जीरो दशमलव पाँच, फिर है एक दशमलव पाँच, फिर है चार दशमलव पाँच, फिर है तेरह दशमलव पाँच। केवल दशमलव इसमें क्यों दिया है, इस बात को ध्यान से समझिए। दशमलव केवल आपको कंफ्यूज करने के लिए दिया जाता है, आश्चर्य करने के लिए, ताकि आप देख के कंफ्यूज हो जाओ और प्रश्न को स्किप मार दो और आपका एक नंबर छूट जाए गच से, ठीक ना। लेकिन आपको छोड़ना थोड़ी है भैया। देखो दशमलव दिया है कोई मतलब नहीं है, दशमलव है ना, हमको दशमलव मान लेते हैं। देखिए जीरो दशमलव पाँच है, फिर एक दशमलव पाँच, फिर चार दशमलव पाँच, फिर तेरह दशमलव पाँच। इसमें भी क्या है, संख्याएं लगातार बढ़ रही है। देखिए लगातार संख्याओं में क्या हो रही है, वृद्धि हो रही है, बढ़ोतरी हो रही है। तो जीरो दशमलव पाँच से एक दशमलव पाँच कब होगा, अब आप ध्यान से समझिए। जीरो दशमलव पाँच से एक दशमलव पाँच कब होगा, जब जीरो दशमलव पाँच में एक जोड़ देंगे तो एक दशमलव पाँच होगा, ठीक। जीरो दशमलव पाँच में जब एक जोड़ देंगे तो एक दशमलव पाँच हो जाएगा। एक दशमलव पाँच में कितने जोड़ेंगे कि चार दशमलव पाँच हो जाएगा। एक दशमलव पाँच में जब तीन दशमलव पाँच जोड़ देंगे तो आपका चार दशमलव पाँच हो जाएगा। सॉरी, तीन दशमलव पाँच नहीं, तीन जोड़ेंगे। अब आप बोलोगे हम कैसे जानेंगे, आप नहीं जानते तो चुपचाप आप सिंपल इन दोनों को घटा दीजिए आपस में। देखिए एक दशमलव पाँच से जीरो दशमलव पाँच घटा दीजिए, जैसे यहाँ देखिए कीजिए एक दशमलव पाँच और जीरो दशमलव पाँच ऐसे घटा दीजिए तो कितना आएगा आपका, पाँच में पाँच जाएगा जीरो, एक में जीरो जाएगा एक, मतलब प्लस एक, प्लस एक आया यहाँ, ठीक ना, घटाए तो। इसी प्रकार चार दशमलव पाँच से आप एक दशमलव पाँच घटा दीजिए, जैसे देखिए चार दशमलव पाँच से एक दशमलव पाँच यहाँ घटा दीजिए। इस प्रकार से जब घटाएंगे तो पाँच में पाँच जाएगा जीरो हो जाएगा, दशमलव दशमलव चार में एक जाएगा जीरो हो जाएगा, कितना हो गया प्लस तीन हुआ, प्लस तीन मतलब प्लस एक की वृद्धि हो रही है, फिर प्लस तीन की वृद्धि हो रही है, ठीक। फिर किसकी वृद्धि हो रही है उसको देखने के लिए फिर इसमें इसको घटा दीजिए आप, ठीक ना, तेरह दशमलव पाँच में चार दशमलव पाँच घटा दीजिए तो यहाँ देखिए तेरह दशमलव पाँच माइनस यहाँ हो जाएगा आपका चार दशमलव पाँच, इस प्रकार से आप घटा दीजिए। जब इसको घटाएंगे तो यहाँ देखिए पाँच में पाँच जाएगा जीरो हो जाएगा, तेरह में चार जाएगा आपका नौ निकल कर आएगा, मतलब प्लस नौ की वृद्धि। कितने की हो रही है, प्लस नौ की वृद्धि। अब ध्यान से समझिए, मैं आपको इसको मिटा देता हूँ, केवल समझाने के लिए बता रहा था। यहाँ कितने की वृद्धि हुई आपकी, यहाँ हुई आपकी प्लस वन की वृद्धि। फिर यहाँ कितने की वृद्धि हुई, तो यहाँ हुई आपकी प्लस थ्री की वृद्धि, ठीक। फिर यहाँ कितने की वृद्धि हुई, यहाँ यहाँ हुई आपकी प्लस नौ की वृद्धि। अब आपको कुछ कॉम्बिनेशन दिख रहा है इसमें देखने से, कॉम्बिनेशन आपको पता चल गया होगा, इतना मैं समझ सकता हूँ। देखिए प्लस वन की वृद्धि, प्लस थ्री, प्लस नौ की वृद्धि, मतलब एक तिया तीन, तीन तियाई नौ, ठीक ना, एक तिया तीन, तीन तियाई नौ, मतलब एक गुणा तीन है, फिर तीन गुणा तीन है, तीन गुणा तीन है, तीन तिहाई नौ। अब नौ गुणा तीन हो जाएगा तो नौ तिया सत्ताईस, नौ तिया सत्ताईस मतलब प्लस सत्ताईस की वृद्धि हो जाएगी। क्या होगी, प्लस सत्ताईस की वृद्धि हो जाएगी। मैं वही आपको दर्द देने वाला ही क्वेश्चन जान के लाया हूँ, फालतू लल्लू क्वेश्चन एक दो वाला कराने से आपको फायदा नहीं होगा। एक दो वाले क्वेश्चन करोगे आपको तो बहुत अच्छा लगेगा, ठीक ना, कि बहुत अच्छा लग रहा है, हाँ बन रहा है मेरे पास, लेकिन जब एग्जाम में आएगा तो तगड़े से उड़ जाएगा वो, ठीक। देखिए इसी प्रकार प्रश्न आते हैं, डायरेक्ट लल्लू प्रश्न नहीं आएगा आपका कि एक दो वाला, उसको तो कोई भी हल कर लेगा, ठीक। तो जब ऐसे प्रश्न का दर्द आप पहले से सहे रहोगे, ठीक ना, जब ऐसे प्रश्नों का दर्द आप पहले से सहे रहोगे तब आप इन प्रश्नों को आसानी से हल कर लोगे, ठीक ना, हल कर लोगे। जब आप भुगते रहोगे, पसीना बहाए रहोगे, तब आसानी से हल कर लोगे। तो देखिए यहाँ एक के बाद तीन हुआ मतलब गुणा तीन हुआ, ठीक। उसके बाद तीन के बाद नौ हुआ मतलब गुणा तीन हुआ, एक गुणा तीन तीन, तीन गुणा तीन नौ, फिर नौ गुणा तीन कितना हो जाएगा यहाँ सत्ताईस हो जाएगा, मतलब प्लस सत्ताईस की वृद्धि, ठीक। अब देखिए तेरह दशमलव पाँच दिया हुआ है, इसमें प्लस सत्ताईस की वृद्धि करनी है, मतलब सत्ताईस इसमें आपको जोड़ना है, ठीक, सत्ताईस जोड़ना है इसमें। अब सत्ताईस जोड़ दीजिए तेरह दशमलव पाँच में, तो कितना हो जाएगा आपका पाँच का पाँच, यहाँ देखिए सत्ताईस जोड़ना है मतलब सत्ताईस दशमलव जीरो, तो पाँच और जीरो आपका पाँच निकल कर आ जाएगा, और उसके बाद दशमलव का दशमलव, कलर चेंज कर देता हूँ फिर, फिर सात और तीन, सात और तीन दस हो जाएगा, मतलब एक बच जाएगा हासिल, दो और एक तीन हो जाएगा और एक हासिल चार हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा चालीस दशमलव पाँच, कितना होगा चालीस दशमलव पाँच आपका निकल कर आ जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है। यहाँ ध्यान से समझिए, ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है चालीस दशमलव पाँच, ऑप्शन नंबर डी आपका सही और करेक्ट आंसर हो जाएगा चालीस दशमलव पाँच। इस प्रकार से आपका इसका ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। ऐसे आप आंसर आसानी से निकाल सकते हैं। आप बिल्कुल कमजोर हो गए फिर भी आपको ये बताया जा रहा है, आप थोड़ा होशियार हो गए फिर भी बताया जा रहा है, ये इतना स्लो आराम से आपको बताया जा रहा है इसलिए ताकि कमज़ोर से कमज़ोर बच्चा भी इसको देखे तो आसानी से समझ जाए, ठीक। यदि आप टैलेंट बच्चे होंगे, होशियार होंगे, तो आप वीडियो का जो स्पीड है उसको बढ़ा सकते हैं, स्पीड बढ़ाकर भी आप देख सकते हैं, ठीक। इस प्रकार से देखिए आपका आपको समझ में आ गया होगा चालीस दशमलव पाँच इसका ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। चलिए अब हम अगला प्रश्न देखते हैं, तगड़ा वाला, ठीक। अब देखिए इसमें क्या है आपका, ये सारे प्रश्न इसी लेवल के आपके अभी पटवारी में पूछे भी जा चुके हैं, ठीक ना। आपको पुराने प्रश्न भी मैं कराऊंगा जो व्यापम में पूछे गए हैं, ठीक। पहले आपको टॉपिक वाइज करा लिया जाए। टॉपिक वाइज ज़्यादा दिन नहीं चलेगा क्योंकि रीजनिंग के ज़्यादा टॉपिक नहीं है आपका। टॉपिक वाइज ज़्यादा करने से मतलब नहीं है। जो जो इंपॉर्टेंट आपके टॉपिक हैं उन्हीं टॉपिकों को करा रहे हैं, कराऊंगा मैं। उसके बाद आपको direct practice set practice set चलेगा आपका। रीजनिंग का जितना प्रैक्टिस सेट करेंगे उतना बेटर रहेगा, ठीक। टॉपिक वाइज जो जो प्रमुख है उसको करा दिया जा रहा है आपको। अब देखिए ये प्रश्न है आपके पास, उन्नीस है, फिर दो हो गया, फिर अड़तीस है, फिर तीन हो गया, फिर एक सौ चौदह है, फिर चार हो गया, ठीक। अब आगे क्या आएगा ये आपको बताना है। अब ध्यान समझिए, मैं आपको क्या बोला कि प्रश्न जब लगातार संख्याएं बढ़े तो जोड़ना है, जब या फिर गुणा करना है, जब घटे तो भाग करना है या माइनस करना है। लेकिन अब यहाँ क्या करें, यहाँ तो आपका और अंतर है। आप तो बोले थे कि लगातार बढ़े तब जोड़ना या गुणा करना है, लगातार घटे तो माइनस या भाग करना है। इसमें तो यहाँ से उन्नीस से दो हो रहा है, फिर दो से अड़तीस हो रहा है, फिर अड़तीस से तीन हो रहा है, फिर तीन से एक सौ चौदह, फिर चार, मतलब यहाँ माइनस हो रहा है, फिर यहाँ प्लस हो रहा है, फिर यहाँ माइनस हो रहा है, फिर प्लस हो रहा है, फिर माइनस हो रहा है। अब क्या करें, तो ये बिल्कुल भी ऐसा कॉम्बिनेशन नहीं है, केवल आपको आश्चर्यजनक करने के लिए है, आपको कन्फ्यूज करने के लिए, ताकि आप इसी चीज़ में कन्फ्यूज हो जाइए और आप इस प्रश्न को छोड़ कर आ जाइए। तो इसको देखिए ध्यान से समझिए, उन्नीस के बाद दो, फिर अड़तीस के बाद तीन, एक सौ चौदह के बाद चार, इन सभी का कोई कॉम्बो ही नहीं है। यदि हम लाइन से देखें तो इनका कोई कॉम्बो ही नहीं बनेगा। तो अब हम इसको कैसे देख सकते हैं, हम इसको इस प्रकार से देख सकते हैं। उन्नीस को देखते हैं, फिर अड़तीस को देखते हैं, ठीक, ये आपका बढ़ा हुआ है। फिर अड़तीस के बाद एक सौ चौदह को देखते हैं तो ये आपका बढ़ा हुआ है। यहाँ दो के बाद हम तीन को देखते हैं, तीन के बाद चार को देखते हैं, तो ये कॉम्बो आपका दिख रहा है, ठीक ना, कि ये अच्छा कॉम्बो है। जैसे देखिए दो के बाद तीन है, तीन के बाद चार है, मतलब ये तो एक दो गिन रहा है आपका, ठीक ना, दो तीन चार। तो यहाँ आपका जो आता है वो पाँच आता, लेकिन यहाँ का तो पूछा नहीं गया है अपने पास, ठीक, अपने पास पूछा गया है इसको। तो इसको कैसे निकालेंगे अब ध्यान से समझिए आप। यहाँ उन्नीस दिया हुआ है, फिर उन्नीस के बाद आपका अड़तीस दिया हुआ है, तो उन्नीस से अड़तीस किस प्रकार से होगा आप, आप ध्यान से समझिए, ठीक है, उन्नीस से अड़तीस किस प्रकार से होगा। अब यहाँ प्लस करना है कि गुणा करना है, ये तो आपको पता चल गया, या तो प्लस करना है या तो गुणा करना है, क्योंकि यहाँ लगातार उन्नीस से अड़तीस, अड़तीस से एक सौ चौदह हो रहा है, वृद्धि हो रहा है, तो यहाँ प्लस करेंगे गुणा करेंगे। यहाँ देखिए उन्नीस से अड़तीस तो छोटा संख्या है, कम की वृद्धि हो रही है, लेकिन अड़तीस से एक सौ चौदह डायरेक्ट हो रहा है। जब अड़तीस से एक सौ चौदह डायरेक्ट हो रहा है मतलब ज़्यादा की वृद्धि हो रही है। तो जब भी ज़्यादा की वृद्धि हुई होगी, ठीक ना, एक बात नोट में याद रख लीजिएगा, या फिर आप क्वेश्चन हल करेंगे खुद ही पता चल जाएगा। जब भी ज़्यादा की वृद्धि होगी, जब भी ज़्यादा की वृद्धि होगी तो आपको गुणा करके चेक करना है। क्या, जब भी ज़्यादा की वृद्धि होगी तो आपको गुणा करके चेक करना है, ठीक ना, कि गुणा में आ रहा है या नहीं, ठीक ना, मल्टीप्लाई में आ रहा है कि नहीं, इस प्रकार से आपको चेक करना है जब भी आपके पास ज़्यादा की वृद्धि हो। जैसे उन्नीस है, उन्नीस के बाद अड़तीस हो गया, अड़तीस के बाद एक सौ चौदह हो गया, मतलब ज़्यादा की वृद्धि हुई, ठीक। तो अब उन्नीस के बाद अड़तीस कब आएगा, जब उन्नीस गुणा दो करेंगे तो हम क्या आएगा, अड़तीस आएगा। उन्नीस गुणा दो करेंगे तो अड़तीस आएगा, उन्नीस दूना अड़तीस। आपको पहाड़ा भी आए तो ज़्यादा बेटर रहेगा, इसके लिए पहाड़ा आएगा आपको तो बहुत ही अच्छा रहेगा, क्योंकि पहाड़ा जितना आएगा उतना आप आसानी से इसको इन प्रश्नों को हल कर लेंगे, ठीक ना। तो उन्नीस दूना आपका अड़तीस हो गया, अड़तीस के बाद एक सौ चौदह लाना है, ठीक ना, तो कितने बार में जाएगा, यदि आपको गुणा नहीं आता, उन्नीस दूना अड़तीस हो गया, ठीक ना, तो इस प्रकार से अड़तीस के कितने के पहाड़ा में एक सौ चौदह आएगा वो नहीं जानते आप, तो एक सौ चौदह भागित अड़तीस भी कर सकते हैं, एक सौ चौदह भागित अड़तीस, तो इसमें भी आपका निकल कर आ जाएगा कितने गुणे में आएगा। या फिर देखिए आप कैसे कर सकते हैं, मैं आपको और सरल तरीका बताता हूँ। आप अड़तीस से एक सौ चौदह नहीं जानते कितने बार में आएगा, लेकिन आप ये जान गए कि उन्नीस दूना अड़तीस हुआ, ठीक ना, दो बार गुणा किए तो ये आ गया। तो आप, आप इसका केवल इकाई अंक देखिए, अड़तीस का इकाई अंक देखिए आठ और इसका इकाई अंक देखिए चार, ठीक ना, इसका इकाई अंक चार। तो आठ में चार कब आएगा गुणा करेंगे तो, आठ में चार कब आएगा गुणा करेंगे तो, तो आठ दूना सोलह, आठ तिया चौबीस, यदि आठ का गुणा तीन बार करें हम तो चार आएगा, चौबीस आएगा, आएगा ना, चार आएगा। तो अब हम अड़तीस का गुणा तीन बार करके चेक कर लेते हैं, सिंपल सी बात। अब हम अड़तीस का गुणा तीन बार करके चेक कर लेते हैं। जैसे देखिए अड़तीस गुणा तीन करते हैं कितना आता है, आठ तिया चौबीस हो गया दो, तीन दो तिया नौ और दो ग्यारह, एक सौ चौदह आया कि नहीं आ गया एक सौ चौदह। तो इस प्रकार से आप चेक कर सकते हैं, मतलब उसका इकाई का अंक लेके कि कितने बार में वो आ रहा है। आठ तिया चौबीस तीन बार किए तो चार आ गया इकाई अंक, तो इस प्रकार से हम जान गए तीन बार, तो तीन बार करके देख लिए तो एक सौ चौदह आ गया। मतलब यहाँ क्या हुआ, उन्नीस के बाद दो का गुणा हुआ तो उन्नीस दूना अड़तीस हुआ, अड़तीस के बाद तीन का गुणा हुआ तो एक सौ चौदह हुआ। मतलब पहले गुणा दो हुआ फिर गुणा तीन हुआ, अब क्या होगा गुणा चार होगा, क्योंकि पहले गुणा दो हुआ था फिर गुणा तीन हुआ, अब गुणा चार होगा, तो गुणा चार होगा, एक सौ चौदह के साथ गुणा चार होगा, मतलब क्या हो जाएगा एक सौ चौदह गुणा चार हो जाएगा। एक सौ चौदह गुणा चार करेंगे, चार चक्को सोलह, चार एकम चार एक पाँच, चार एकम चार निकल कर आ जाएगा आपका, मतलब चार सौ छप्पन। कितना निकल कर आएगा आपका चार सौ छप्पन। चार सौ छप्पन ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है, यहाँ ध्यान से देखिए ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर हो जाएगा चार सौ छप्पन। इस प्रकार से आप इसका आंसर निकाल सकते हैं आसानी से, चार सौ छप्पन जो है आपका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर हो जाएगा चार सौ छप्पन इसका, ठीक। इस प्रकार से आप आसानी से निकाल सकते हैं। तो देखिए जब भी ज़्यादा कम हो ज़्यादा कम हो तो ऐसे सीक्वेंस आपको देखना है, आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। आशा करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा वो। अब देखिए अगला प्रश्न देखते हैं हम। अगला प्रश्न हमारे पास क्या है, अगला प्रश्न है दो, फिर पंद्रह, फिर इकतालीस, फिर अस्सी। अब यहाँ भी ध्यान से देखिए तो दो के बाद पंद्रह है, पंद्रह के बाद इकतालीस है, इकतालीस के बाद अस्सी है। मतलब क्या है यहाँ, मतलब ये है आपका दोस्त की संख्याएं लगातार बढ़ रही है। क्या हो रही है, संख्याएं लगातार बढ़ रही है, तो या तो प्लस होगा या गुणा होगा, ये दो चीज़ हम जान गए। अब ध्यान से देखिए तो हमारे पास कई सारे ऐसे ऐसे अंक दिख रहे हैं, इकतालीस, इकतालीस किसी के गुणा में आएगा कभी, ये बताइए मेरे को, ठीक ना। दो के बाद पंद्रह आएगा, डायरेक्ट ज़्यादा बार गुणा करेंगे तो दो सत्ते चौदह, उसके बाद एक जोड़ेंगे तो पंद्रह। तो गुणा वाला कॉम्बो ये अच्छे से नहीं दिख रहा है, क्यों नहीं दिख रहा है ध्यान से समझिए, यहाँ गुणा नहीं होगा, क्यों नहीं होगा उसको भी आप समझिए।
इकतालीस के बाद अस्सी, तो चालीस दूना अस्सी होता है, इकतालीस के बाद तो दुगुना भी अस्सी नहीं होगा, और यहाँ दोगुना से ज़्यादा है तो कैसे गुणा के कुंभों में आएगा? तो गुणा नहीं आएगा तो केवल इसमें प्लस होगा। ध्यान से देखिए, केवल इसमें प्लस होगा, प्लस मतलब जोड़ का ही एक कॉम्बो इसमें बन सकता है, बाकी कोई कॉम्बो दिख ही नहीं रहा है, ठीक ना। बाकी कॉम्बो भी बनते हैं, अभी आपको वैसे भी दिखाऊंगा क्वेश्चन, ठीक ना, लेकिन क्वेश्चन देख के आपको कैसे अंदाजना है ये आपको सिखाया जा रहा है इसमें, ठीक ना, कि क्वेश्चन देख के आपको कैसे अंदाजना है, आप कैसे सोच सकते हैं कि किस प्रकार से क्वेश्चन बनेगा। यहाँ देखिए दो के बाद पंद्रह किया गया है, मतलब कितने की वृद्धि हुई है, तो दो में प्लस तेरह यदि हम जोड़ देंगे तो पंद्रह हो जाएगा। अब पंद्रह के बाद इकतालीस किया गया है तो कितने की वृद्धि हुई है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, नहीं जानते हैं तो इकतालीस माइनस पंद्रह कर देंगे, इकतालीस माइनस पंद्रह, इकतालीस माइनस पंद्रह करेंगे तो ग्यारह में पाँच जाएगा आपका, एक में पाँच नहीं जाएगा, एक हासिल लेंगे, ग्यारह में पाँच जाएगा छः हो जाएगा, तीन में एक जाएगा दो हो जाएगा, मतलब कितने की वृद्धि हो गई आपकी, प्लस छब्बीस की वृद्धि। यहाँ देखिए प्लस तेरह की वृद्धि, फिर प्लस छब्बीस की वृद्धि, इस प्रकार से हो गई। अब अगला देखते हैं, अगला इकतालीस से हुआ अस्सी, तो ये कितने की वृद्धि हुई है, ठीक। तो इसके लिए फिर से हम अस्सी में इकतालीस को घटा देते हैं, ठीक ना, अस्सी में इकतालीस को घटा देते हैं तो जान जाएंगे कितने की वृद्धि हुई है। दस में एक गया आपका नौ हो जाएगा, क्योंकि जीरो में एक नहीं जाएगा तो एक हासिल ले लेंगे, दस में एक जाएगा नौ, आठ में सात में चार जाएगा आपका तीन बचेगा, मतलब कितना हो गया प्लस उनचालीस। यहाँ देखिए प्लस तेरह, फिर प्लस छब्बीस, फिर प्लस उनचालीस, कितने की वृद्धि हुई, पहले तेरह की वृद्धि हुई, फिर छब्बीस की वृद्धि हुई, फिर उनचालीस की वृद्धि हुई, मतलब क्या है यहाँ तेरह छब्बीस उनचालीस, मतलब तेरह का मल्टीप्लाई हो रहा है, तेरह एक कम तेरह, तेरह दूना छब्बीस, तेरह तिया उनचालीस, तेरह का पहाड़ा आपको आता होगा, ठीक ना। अब कितने की वृद्धि होगी, तेरह चक्को बावन की वृद्धि होगी, ठीक ना। अब ध्यान से समझिए, यही है आपका, ठीक ना, तेरह एक कम तेरह, तेरह दूना छब्बीस, तेरह तिया उनचालीस, इस प्रकार की आपकी वृद्धि हो रही है, मतलब तेरह की पहाड़ा की वृद्धि हो रही है। तो तेरह तिया उनचालीस के बाद तेरह चक्को बावन आता है, तो मतलब प्लस बावन की वृद्धि होगी। अब तो अस्सी में प्लस बावन की वृद्धि, तो यहाँ जोड़ दीजिए अस्सी प्लस बावन कर दीजिए, ठीक, अस्सी प्लस बावन कर दीजिए। अब अस्सी प्लस बावन करते हैं हम तो कितना निकल कर आता है, जीरो में दो जोड़ेंगे तो दो हो जाएगा आपका, आठ में पाँच जोड़ेंगे तो आपका तीन हो जाएगा, आठ पाँच तेरह बोले तो एक सौ बत्तीस, एक सौ बत्तीस यहाँ देखिए ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है, एक सौ बत्तीस आपका ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी आपका सही और करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका एक सौ बत्तीस, ठीक। तो किस प्रकार से हमने जाना इसको, थोड़े से क्वेश्चन आपको कभी जोड़ने के बाद गुणा में भी आ सकते हैं, ठीक ना। जैसे तेरह के बाद छब्बीस हुआ, छब्बीस के बाद उनचालीस हुआ, तो आपको इसमें पता होना चाहिए तेरह का पहाड़ा आना चाहिए, तेरह कम तेरह, तेरह दूना छब्बीस, तेरह उनचालीस, ठीक। तो इस प्रकार से आपको आना चाहिए, तो आप इसको आसानी से हल कर लेंगे। यदि आपको पहाड़ा ही नहीं आएगा तो आप कैसे इसको हल करोगे, इस प्रकार से आपका इसका सही आंसर होना चाहिए। तो आपको क्या आना चाहिए, अब ध्यान से समझिए। यदि आपको गणित व रीजनिंग के प्रश्न हल करना है, क्या करना है, गणित व रीजनिंग के प्रश्न हल करना है, तो आप एक बात ध्यान दीजिएगा, कम से कम आपको 20 तक का टेबल आना चाहिए, ठीक, 20 तक का पहाड़ा आपको आना चाहिए अंक गणित को हल करने के लिए या फिर रीजनिंग के Number Series को हल करने के लिए 20 तक का पहाड़ा आपको आना ही चाहिए, ठीक ना। 20 तक का पहाड़ा आप याद कर लीजिएगा यदि आपको नहीं है तो।
ये बात आप ध्यान देकर चलिए, यदि आप याद नहीं करते हैं तो समझ लीजिए आपको पढ़ने का कोई मतलब नहीं है या फिर आप सिलेक्शन के करीब नहीं जा सकते, ठीक ना। यदि अरमान, आंखों में अरमान लिया, मंजिल को अपना मान लिया, मुश्किल क्या आसान किया जब ठान लिया तो ठान लिया। यदि ठान ही लिया है तो उसको भी आप ठान ही लीजिए कि बीस तक पहाड़ा याद करना है तो करना है, ठीक। अब देखिए अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित श्रेणी में गलत पद ज्ञात कीजिए। अब हमने संख्या श्रेणी देख रहे थे, उसमें क्वेश्चन मार्क था, मतलब अगला पद क्या आएगा। अब हम गलत पद छांटना है। अब इसमें देखिए गलत पद छांटना है। अब गलत पद कैसे छांटेंगे इसको ध्यान से समझिए, ठीक। अभी आपको ट्विस्ट दिखेगा इसमें, ध्यान से समझिए, ठीक ना। और इसको देख के तो आपका दिमाग और गर्म हो गया होगा, इतना सिर दर्द कि आखिर ये बन बन कैसे रहा होगा। ध्यान से, नौ के बाद उनतीस हो गया, उनतीस के बाद पैंसठ हो गया, पैंसठ के बाद एक सौ छब्बीस, एक सौ छब्बीस के बाद दो सौ सत्रह, दो सौ सत्रह के बाद तीन सौ चौवालीस, तीन सौ चौवालीस के बाद पाँच सौ तेरह। कोई मैं इसको तोप चंद मार के नहीं लाया हूँ, ऐसे प्रश्न आते हैं, ठीक ना, इसलिए ये सारे प्रश्न आपके पास लाया गया है, ठीक। और कोई नया नया मैं नहीं लाया हूँ कि जो आपको फालतू कराया जा रहा है। ये प्रश्न आते हैं भैया, व्यापम में आए हुए हैं इस प्रकार के प्रश्न, ठीक ना, आते हैं कॉम्बिनेशन। इसलिए आपको कौन कौन से कॉम्बिनेशन आते हैं वो सभी जानकारियाँ आपको इस वीडियो में दी जा रही है और समझाई जा रही है कैसे आप पहचानोगे। यहाँ देखिए नौ के बाद उनतीस हुआ, पैंसठ हुआ, एक सौ छब्बीस, दो सौ सत्रह, तीन सौ चौवालीस, पाँच सौ तेरह। यदि इतना लंबा लंबा आप, आप पहले तो देखो कि संख्याओं में लगातार वृद्धि हो रही है, मतलब प्लस होगा या फिर गुणा होगा, लेकिन प्लस यदि आप इतने में करने लगोगे तो आप तो बौराए जाओगे, सिंपल सी बात मैं बोलूँगा आप तो, ठीक ना। इतना इतना आप प्लस कहाँ से करोगे बताओ, प्लस चेक करोगे तो ज़्यादा समय लग जाएगा आपका, ठीक। और गुणा आप कैसे करोगे, अब ध्यान से समझिए। गुणा यदि आप करोगे नौ तिया सत्ताईस उनतीस एक सौ छब्बीस का गुणा जानोगे आप, एक सौ छब्बीस इसका गुणा जानोगे, इसका गुणा कहाँ जानोगे, तो इसको कैसे करोगे आप ध्यान से समझिए। मतलब एक गुणा या फिर प्लस का कॉम्बो नहीं होगा। अब आप इसको समझ लीजिए, गुणा या प्लस का कॉम्बो नहीं होगा। तो जब गुणा का कॉम्बो ना हो, प्लस का कॉम्बो ना हो, तो किसका कॉम्बो होगा? जब संख्याएं वृद्धि हो रही है तो संख्याएं वृद्धि हो रही है तो या तो वर्ग का कॉम्बो होगा या फिर घन का कॉम्बो होगा। क्या, या तो वर्ग का कॉम्बो होगा या तो घन का कॉम्बो होगा, ठीक ना। वर्ग मतलब जैसे दो का वर्ग मतलब दो की घात दो और दो का घन मतलब दो की घात तीन, ये होता है। घन का मतलब घात में तीन, वर्ग मतलब घात में दो, ये होता है। तो इन्हीं का आपका कॉम्बो होता है। यदि गुणा व प्लस का कॉम्बो नहीं होता है तो वर्ग या घन का कॉम्बो होता है। अब देखिए ये तो तीन की घात तीन नौ हो जाता है, ठीक ना। तीन की घात दो मतलब तीन का वर्ग नौ, लेकिन उनतीस अब किसका वर्ग है? अब ये भी एक लफड़ा हो गया, मतलब घन हम देखते हैं। ये देखिए नौ नौ दो की घात तीन हम करते हैं तो कितना आता है, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, और आठ में यदि हम एक जोड़ देते हैं तो नौ आता है, ठीक। ये आठ में एक जोड़ देते हैं तो नौ आता है। अब उनतीस को समझिए, उनतीस। अब मान लीजिए हम तीन का घन करते हैं तो तीन तिहाई नौ, नौ तिया सत्ताईस आता है। कितना आता है, तीन तिहाई नौ, नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस में हम दो जोड़ देते हैं तो उनतीस हो जाता है, ठीक ना। अब देखिए दो की घात तीन में हम एक जोड़े तो नौ हुआ, तीन की घात तीन में हम दो जोड़े तो उनतीस हुआ। अब पैंसठ कैसे आएगा, यदि हम चार की घात तीन करते हैं तो चार चक्को सोलह, सोलह चक्को चौंसठ, चार चक्को सोलह, सोलह चक्को चौंसठ, कितना होता है, चौंसठ होता है, ठीक। चौंसठ में अब हम एक जोड़ देते हैं तो कितना होता है आपका, पैंसठ होता है, ठीक, पैंसठ होता है। एक सौ छब्बीस को करेंगे तो पाँच का घन है आपका, पाँच का घन, पाँच पच्चे पच्चीस, पच्चे एक सौ पच्चीस होता है। फिर आपका एक जोड़ देते हैं तो एक सौ छब्बीस होता है, ठीक, इस प्रकार से। अब दो सौ सत्रह को करें तो दो सौ सत्रह आपका होता है छः का घन, छः का घन दो सौ सोलह होता है और दो सौ सोलह में एक जोड़ देते हैं तो दो सौ सत्रह हो जाता है। तीन सौ चौवालीस की बात करें आपका तो सात, सात का घन कितना होता है, सात का घन हम करेंगे तो तीन सौ तिरालीस होता है, तीन सौ तिरालीस में एक जोड़ देते हैं तो तीन सौ चौवालीस होता है। इस प्रकार से पाँच सौ बारह को देखें तो पाँच सौ बारह के लिए आपको आठ का घन करते हैं, आठ का घन तो पाँच सौ बारह होता है, पाँच सौ बारह में एक जोड़ देंगे तो पाँच सौ तेरह हो जाएगा। इस प्रकार से अब देखिए सारे कॉम्बो क्या है, आपको कॉम्बो में बता दिया किस चीज़ के हैं, सारे कॉम्बो हैं आपके घन के, ठीक ना, घन के मतलब दो की घात तीन में हम एक जोड़ते हैं, दो की घात तीन प्लस एक तो उनतीस आता है, नौ आता है, ठीक। अब यहाँ तीन की घात तीन प्लस दो करते हैं तो यहाँ आपका उनतीस आता है। चार की घात तीन प्लस वन करते हैं तो यहाँ पैंसठ आता है। अब गलत पद याद करना है तो ध्यान से समझिए, ठीक। एक सौ छब्बीस पाँच की घात तीन प्लस वन करते हैं तो एक सौ छब्बीस आता है। दो सौ सत्रह आता है जब छः की घात तीन प्लस वन करते हैं, ठीक। तीन सौ चौवालीस आता है जब हम सात की घात तीन प्लस वन करते हैं। पाँच सौ तेरह आता है जब आठ की घात तीन प्लस वन करते हैं। ये क्वेश्चन आपके मॉडरेट हार्ड लेवल में आते हैं, ठीक ना। जब हार्ड क्वेश्चन आते हैं ना तो इसी प्रकार क्वेश्चन आते हैं, ठीक, ध्यान से समझिएगा। हार्ड क्वेश्चन इन्हीं को बोला जाता है और साफ साफ दिखेगा। यदि आप ऐसे क्वेश्चनों की दो चार प्रैक्टिस करोगे ना, जब पाँच छः प्रश्न हल करोगे तो ऑटोमेटिक आपको दिखेगा, ठीक। अब इसमें कौन गलत है, दो की घात तीन प्लस वन है, यहाँ ध्यान से समझिए कौन गलत है। दो की घात तीन प्लस वन, तीन की घात तीन प्लस टू, यहाँ प्लस टू है, बाकी सभी में देखिए plus one plus one plus one plus one plus one, लेकिन यहाँ तीन की घात दो, तीन की घात तीन प्लस टू है, तो यहाँ प्लस टू है मतलब यही आपका गलत है, यही गलत है मतलब उनतीस आपका गलत है। बाकी सभी में घात तीन में प्लस वन है, मतलब क्यूब में क्यूब में घन में प्लस वन है तो सभी में तो सभी सही है, इसमें प्लस टू है मतलब ये गलत है आपका, ठीक। तो इसमें देखिए कौन गलत हो जाएगा, उनतीस, ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है उनतीस, ऑप्शन नंबर बी आपका गलत हो जाएगा इसमें, ठीक ना। मतलब गलत पद ज्ञात करना है तो गलत पद कौन हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा उनतीस। अब आप बोलोगे ये कैसे हम जानेंगे, ठीक ना अपने को, तो इसके लिए आप ध्यान से समझिए, आपको पंद्रह से बीस तक का वर्ग, इसको भी आप याद रख लीजिए। आपको गणित व रीजनिंग के सवाल हल करना है तो पंद्रह से बीस तक का वर्ग याद रखिएगा और दस तक का कम से कम घन याद रखिएगा। क्या दस तक का कम से कम आपको घन याद होने चाहिए, पंद्रह से बीस तक का आपका वर्ग याद होना चाहिए एक से लेकर, ठीक ना। वो आपको बहुत ही ज़रूरी है। यदि आप क्वेश्चन हल करना चाहते हैं जल्दी जल्दी कम समय में तो आपको इसको याद करना ही पड़ेगा। बोला ना, आंखों में अरमान लिया, मंजिल को अपना ठान लिया, मुश्किल क्या आसान क्या, जब ठान लिया तो ठान लिया, जब ठान लिया है तो इसको भी आपको ठानना पड़ेगा, ठीक, वरना आप ऐसे प्रश्न आएगा तो आप कंफ्यूज हो जाओगे, ठीक। इसको आपको जरूरी है याद करना।
जब तक याद नहीं करोगे तब तक जानोगे नहीं। अब देखिए अगला प्रश्न हमारे पास क्या है। अगला प्रश्न है श्रेणी, ठीक ना, में गलत पद क्या है। इसमें भी गलत पद ही चूज करना है। तीन है, फिर दस है, फिर सत्ताईस है, फिर चार है, फिर सोलह, फिर चौंसठ, फिर पाँच, पच्चीस, एक सौ पच्चीस। अब यहाँ ध्यान से समझिए ये किस प्रकार की श्रेणी है। इसको आप श्रेणी को पहले जब तक आप श्रेणी को देख के समझ जाओगे तो आप समझ लो कि अस्सी परसेंट क्वेश्चन को आप हल कर लिए। यदि आप श्रेणी को देखकर समझ गए तो अस्सी परसेंट आपका आपका जो है प्रश्न हल हो चुका है, ठीक। तो यहाँ देखिए तीन है, फिर दस है, फिर सत्ताईस है। यहाँ तक ध्यान से देखिए लगातार वृद्धि हो रही है, ठीक। फिर यहाँ कमी हुआ चार से सोलह, फिर चौंसठ हुआ, यहाँ से लगातार वृद्धि हो रही है। फिर यहाँ देखिए पाँच से पच्चीस हुआ, फिर एक सौ पच्चीस हुआ, यहाँ से लगातार वृद्धि हो रही है, ठीक। मतलब ये तीन भाग में बटा हुआ है प्रश्न, दिख तो एक ही श्रेणी में रहा है इस प्रकार से, लेकिन ये तीन भाग में बटा हुआ है। ध्यान से देखिए तो तीन भाग में क्या है, बटा हुआ है आपका, ठीक ना। तीन दस सत्ताईस, चार सोलह चौंसठ, फिर पाँच पच्चीस एक सौ पच्चीस, इस प्रकार से बटा हुआ है। अब इनमें क्या कॉम्बो है, अब आप ध्यान से समझिए। तो इनमें लगातार वृद्धि हो रही है, सभी में, सभी में लगातार वृद्धि हो रही है। ध्यान से देखिए, तीन के बाद प्लस, तीन के बाद दस, फिर सत्ताईस, चार के बाद सोलह, चौंसठ, पाँच, पच्चीस, एक सौ पच्चीस, मतलब सही में लगातार वृद्धि हो रही है। और थोड़ी मोड़ी वृद्धि नहीं भैया, देखिए पाँच से पच्चीस, पच्चीस से एक सौ पच्चीस, मतलब बहुत ज़्यादा वृद्धि हो रही है। बहुत ज़्यादा वृद्धि हो मतलब गुणा करना है, मैं आपको पहले ही बताया हूँ, बहुत ज़्यादा वृद्धि मतलब गुणा करना है। अब तीन के बाद तो दस आएगा नहीं गुणा में, ठीक। तो चलिए इसको हम छोड़ देते हैं, बाकी आगे करते हैं। चार के बाद सोलह आएगा तो क्या होगा, चार गुणा चार करेंगे तो सोलह आएगा और सोलह गुणा चार करेंगे तो चौंसठ आएगा। ध्यान समझिए, चार चक्को सोलह, सोलह चक्को चौंसठ, चार चक्को आपका करेंगे तो आपका सोलह आएगा और सोलह गुणा चार करेंगे तो आपका चौंसठ निकल कर आएगा, ठीक। इसी प्रकार से यहाँ पाँच पच्चीस एक सौ पच्चीस में पाँच गुणा पाँच करेंगे तो पच्चीस होगा और पच्चीस गुणा पाँच करेंगे तो आपका एक सौ पच्चीस होगा, ठीक। तो मतलब इन दोनों का कॉम्बो तो दिख गया, पाँच पच्चीस पच्चीस, पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, चार चक्को सोलह, सोलह चक्को एक सौ चौंसठ, इनका कॉम्बो नहीं दिख रहा है। तो कैसे करेंगे, तीन गुणा यदि हम यहाँ देखिए चार गुणा चार किए हैं, यहाँ चार गुणा चार किए हैं, फिर पाँच गुणा पाँच किए हैं, तो यहाँ तीन गुणा तीन करेंगे तो तीन तिहाई आपका नौ होगा, नौ गुणा तीन करेंगे तो यहाँ आपका नौ तिहा सत्ताईस होगा, तो यहाँ सत्ताईस तो दिया हुआ है, सत्ताईस ठीक है मतलब, लेकिन यहाँ तीन तिहाई नौ होगा तो यहाँ दस दिया हुआ है, तो यही दस आपका माइन गलत है। क्या है, यही दस आपका गलत है, यही दस जो है यहाँ धोखा दे रहा है, ठीक ना। यहाँ नौ होगा, तीन तिहाई नौ होगा, नौ तिहा सत्ताईस होगा, तो यही दस धोखा दे रहा है, तो यही गलत है। ऑप्शन नंबर सी आपका सही इसमें गलत है, ठीक ना। गलत को ही चूज करना है तो ऑप्शन नंबर सी इसका गलत है। अब इसको मैं मिटा देता हूँ फिर से, आप समझ गए होंगे।
देखिए आधा घंटा हो गया आपको और केवल पाँच से छः प्रश्न आपका हल हुआ। क्यों हुआ इसको भी आप ध्यान से समझिए। इसमें ऑप्शन नंबर सी आपका जो है दस आपका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगला और लास्ट प्रश्न है आपका। अब देखिए आप बोलोगे समय बहुत ज़्यादा हो गया, आप क्वेश्चन आपने बहुत ही कम कराया, ऐसे भी सवाल आएंगे, मैं जानता हूँ, ठीक ना, सवाल आते हैं या फिर बोल बोलेंगे आप लोग कि बहुत लंबा वीडियो चला गया आपका, थोड़ा छोटा वीडियो बनाइए, क्योंकि एक से एक यहाँ मूर्ख आदमी लोग हैं, ठीक ना। क्यों वो पढ़ना ही नहीं चाहते। तीस मिनट होता ही कितना है आपका, आधा घंटा। आधा घंटा आप जब नहीं पढ़ सकते तो आप ज़िंदगी में कभी नौकरी पा ही नहीं सकते, सरकारी नौकरी। आधा घंटा यदि आपके पढ़ने की जज्बा नहीं है तो आप सरकारी नौकरी का टेंशन ही आप अपने दिमाग से निकाल दीजिए कि आप सरकारी नौकरी पालोगे। और इसमें छः प्रश्न ही क्यों हल हुआ, इसमें तो मैं आधा घंटा में तीस तीस मिनट में आपके तीस प्रश्न हल करा सकता हूँ रीजनिंग का ही, ठीक ना। लेकिन उसमें आपको स्पीड, एक भी प्रश्न आपको पते नहीं चलेगा। जो जो लड़का पहले से पढ़ा हुआ है, जिसका बेसिक अच्छा है, वो तो समझ जाएगा, ठीक ना, तीस प्रश्न पच्चीस प्रश्न। लेकिन जो बिल्कुल नया है वो एक को नहीं समझेगा। तो केवल मैं उन सभी बच्चों के लिए पढ़ा रहा हूँ जो नया है उसके लिए भी, जो पहले से पढ़ चुका है उसके लिए भी। उसके लिए क्या है, वो वीडियो स्पीड करके देख ले, उसको समझ में आ जाएगा, कम समय लगेगा। और जो नया है वो आराम से देखते जाइए, उसको आसानी से छः प्रश्न ही वो पढ़ेगा। लेकिन इन छः प्रश्नों से संबंधित कोई भी प्रश्न यदि उसके पास आ जाएगा इन छः प्रश्नों के कम्बो से संबंधित, तो जरूर ऐसे प्रश्न हल कर लेगा, ठीक ना। तो इसलिए आराम से बताया जाता है। अब देखिए ये लास्ट प्रश्न है आपका, ठीक। इसका पीडीएफ भी आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा, मैं आपको बता चुका हूँ शुरू में ही, वहाँ जाकर आप ज्वाइन हो सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। यहाँ देखिए जीरो है, थ्री है, फिर एट है, पंद्रह है, चौबीस है, तैंतीस है, गलत पद ज्ञात करना है, ठीक, एकदम सरल है। इसका आप आपको ये है होमवर्क आपका, ठीक ना। होमवर्क बोला जाए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके इसका आंसर आपको बताना है। आप वीडियो पूरा अंत तक देखें कि नहीं, इससे मेरे को ये भी पता चलेगा कि आप वीडियो अंत तक देखते भी हो कि नहीं देखते हो, फॉर्मेलिटी निभाते हो, एक दो मिनट देख के और चुतिया बना बस बोलते हो। जैसे मैं उस समय वीडियो बनाया था दो दिन पहले कि किसको किसको चाहिए, तो कुछ लोगों ने कमेंट किया है कि सर चाहिए मैथ और रीजनिंग का, तो उन्हीं के लिए ये वीडियो बनाया जा रहा है, ठीक ना। तो आप लोग पूरा देखते हो कि नहीं देखते हो, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा कि इसका आंसर क्या होगा, ठीक। साथ में आप ये भी बताइएगा कि वीडियो आपको कैसा लगा, पसंद आया नहीं आया, नहीं आया फिर भी बताइएगा, आया हो तब वो बताइएगा, कुछ इसमें सुधार करना हो तब वो बताइएगा, जो भी करना हो आप जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। और यदि अच्छा लगा होगा तो इसको शेयर जरूर कीजिएगा, ताकि जितने भी बच्चे तैयारी कर रहे हैं, आपका ये फॉरेस्ट गार्ड के लिए ही केवल नहीं है। मैं एक बात आपको बता देता हूँ, किसी भी आप छत्तीसगढ़ की किसी भी आपका भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, सभी में रीजनिंग के प्रश्न आएंगे और रीजनिंग के प्रश्न आएंगे, उसमें Number Series के प्रश्न जरूर आएंगे, एक से दो प्रश्न, और Number Series के सभी में प्रश्न सेम ही आएंगे, आपके यही सारे कॉन्सेप्ट से आएंगे, कोई नया आपका तोप चंद नहीं मार के देगा, इन्हीं सब में से देगा। तो किसी भी तैयारी, भर्ती परीक्षा की तैयारी कोई भी बंदा कर रहा है, आपका दोस्त, आपका भाई, कोई भी, तो उस तक ये वीडियो पहुंचा दीजिएगा, उसके लिए लाभदायक ही होगा ये वीडियो, नुकसानदेह नहीं होगा। उसका तीस मिनट आपको उसको एक से दो नंबर जरूर दिला देगा नंबर सिस्टम में, यदि संख्या श्रेणी से आया तो। ठीक, आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो लाइक कर सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जल्द मिलेंगे आप, मैथ का वीडियो आपको आएगा आप लाइन से। ठीक, तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जल्द मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।